हेलो विल्कम बेक टो मैं चैनल तो आज का ब्लॉग में स्टार्ट कर रही हूं दोपहर के अभी बज़रे हैं बारा तो मावे पीछी पीछी आ रही है मावे जल्दी आ जो पेटा वह देखिए मावे को आज में शूज पहना दिये क्यूंकि इसको मैं जब भी सेंडल पहनाती है जब यहां खेट पे आती है तो खेट में बहुत ही ज्यादा जो है रिस्क होता है इसलिए हमें जो है शूज पहने पड़ते हैं मावे नो बेटा आगे नहीं जाना ठीक है तो मोटर लगाना भूल गई मैं पापाजी को बोलते हैं तो फ्रेंट्स तेखी अभी मैं यहां पर आगे हूँ अपने कव शट में और पहले जो है बारिश का मोसम में एकदम मस्त बना था क्योंकि बारिश होने वाली थी जैसे ही अभी बारा का टाइम हुआ है तो बारिश जो है बारिश तो नहीं बड़ी लेकिन सूरी देवता जो है सामने आने वाले हैं तो उससे पहले की बहुत जादा गर्मी हो जाए मैं फटा फट से अपना काम फिनिश करके जा रही है अपना गास काटने क्योंकि पशु भी सुबे से देख रहे हैं मुझे सुबे था रात का जो बचा होता है मतलब एक डो जो टोकरी बचा था हमने यहां पे डाल दिया था इनको सुबे सुबे ही साथ आठ बचे के करीब तो अभी बारा बज रहे हैं क्योंकि इनको तो अभी खाना दोपैर वाला भी चाही होता है तो देखिए अभी इनको मैं चारा जो है अच्छे से फटा-फट से काटके सीधा डाल दूंकि तो इ यह अभी फटा-फट से यहां पर इकाम खत्व करते हैं के चलते हैं तो चलिए अभी मैं काटाओंगी गास और बहा से काटेंगी क्योंकि वहीं से रोज में काती हूँ तो यह वाला बी बिरवाला चोटा-चोटा है तो जब तक यह बढ़ा ना हो जा तब तक मैं यहां के क काट लेती हूं कि मेरी स्पीड तो आपने देखी ली होगी मैं दस से पंदरा मिन्ट लगाती हूं गास काटने के लिए जाता में टाइम नहीं लगाती हूं तो देखिए फटा-फट से गास काटके पश्यों को डाल देते हैं यह गास जो है ना यह चरी है और यह बिल्कुल यह आप धाल सकते हो यह असानी से जो वहारे पश्यों है वो खा सकते हैं तो काफी यह काटने में भी असान होती है इसको ज़दा जो आपकी ताकत की जरूरत नहीं होती है आप ऐसे भी इसको फटा-फट से जट से काट सकते हैं कि मेरे बाई हाथ का खेल है मैं फटा-फट से कार्म लेती हूँ और चली अभी बूख लगी होगी उनको सुभे का डाला हुआ अचारा वो निद्द बूका था तो अभी मैंने गास काट रही हूं आप सीधा अट गास डाल देंगे आप अब यह जो गास है ना यह बड़ा बड़ा हो गया है तो आप इसको कातनी की जरूरत नहीं ही पड़ती है ऐसे ही काता हूँ ऐसे ही डाल दें आप बोई रहाज़े आज़े कुछ शरारत मत करना तो फेंस अभी छुट छुटी बूंदी जो है बारिश की पड़ रही है शायद कैमरे में में दिख रहा होगा तो जट से काट लेती में तो बारिश उपर ही ना पड़ जाए और च१ाइठ वीज माबे क्या गर रही हु हां मंरी क्या गर रही हो या यह यह भी यह ट्रेश काट रही घ्लूम कोईट गास फर्स टाइम गास के साथ खेल रही है तो चलिए किसको खेलने देते हैं हम काट लेते हैं अभी थोड़ा सा और गास तो फ्रेंट से एक में बात बता दूँ आप सब को मैं देखिए लेफ्ट से काटती हूँ ये मेरी जो में लेफ्ट से कार्ट लेकले लेकिन में प्यारिया अफ्णार कने देखिए लेफ्ट से यह मेरी काटने ऐ ऐनको कि मेरी लिए ये वाली दातरी पास लिए तो उखिए लेकिन के खाना नहीं देती खाना भाब्या को तो ये रहा मैंने अपना गास काट दिया है और अभी चलते हैं घाये को डालने के लिए जोट टपकना स्टार्ट हो गई है तो हमें भी देरी ना खरते हुए चलना चाहिए अभी कि आभी भारिश गड़ से पढ़ने रही है तो यह रहा मैंने अपना गास काट दिया है और अभी चलते हैं गाय को डालने के लिए क्यूंकि बारिश की बूंदे जो अट पकना स्टार्ट हो गई है तो हमें भी देरी ना करते हुए जलना चाहिए अभी क्या भी बारिश जट से पढ़ने वाली है तो चलिए फटा फट स अभी डाल देते हैं अपनी गाय को तो देखिए अभी फटा फट से यह खाना भी शुरू कर दिया है उपर तक बर के मैंने गास डाल दिया है तो अभी मज़े से खाएंगे शाम तक है शाम को फिर से डालेंगे तक तक के लिए तो यह काफी है पेड़ बर जाएगा अगर बारिश नहीं पड़ी तो शाम को फिर से काट के डालना पड़ेगा तो देखिए कल ना हम शाम को चलेगे थे अभी को लेकर डॉक्तर के पास तो शाम को हमने ना धूड़ी डाल दी थी लेकिन इन खाई नहीं तो इसलिए थोड़े से आज कम जोर दिख़ी है गाय चलो मावे बोल रहे हैं नहीं जाना नहीं जाना चलो चलो अभी आज तो फ्रेंट्स चलिए अभी चलते हैं सिधा घर यह तो अभी कच्चा है मैंगो खाना है खाना आपको मैंगो चलो रूको में देती हूं मेंगो यह लो तो फ्रेंट्स आते आते हमें मिल गी थे मैंगो और देखिए मैंगो को थोड़ा सा हिलाया मैंगो के पोदी को और डेर सारे मैंगो जो हां नेचे गिर गए और एक दम पके वह मैंगो हाईए और देखिए एक काम करने आए थे दो दो काम हो वे मैंगो भी ले आई में तो चलिए भी चलते हैं सिधा घर पे और घर पे क्या काम करने अभी दोपैर का खाना बनाना है तो चले मैंगो है बच्चे और यहां पे देखिए सर्फ मैंगो ही मैंगो मिलेंगे और बाड़िश के डर के वज़े से न मैं चले गए थी मैंने फोचा कि कहीं यह गंदा क्यों खा रहे हो चिंटी है इसको चिंटी होगी अब तो फ्रेंट्स अभी है दोपहर का समय और मैंने बना दिये है चाबल और आलू की कड़ी तो यह देखिए यहां पे यह बना दी है यह राइस है और यह बनाई है आलू की कड़ी तो बाकी यह देखिए मैंने ने मैंगो जो है काटके रखे है आवी इन मैंगो को मैं मिक्सी में थोड़ा सा भारिक से इसका प्यूरी बना दूंगी और फिर मैं इसका जो हट पापर डाल दूंगी सूखने के लिए तो चलिए आधी मेरे राइगया बरतन साफ करने के दिए थोड़े से और फिर हम आधी तो चलिए भी फटाफट से अपना काम फिनिश कर देते हैं तो फ्रेंट देखिए पहले जो है दूप निकल रही थी थोड़ थोड़ दूप पी निकल रही थी अभी कम से कम दो का टाइम हो रहा है दोपैर के हमारा खानावाना हो गया है और देखिए अभी जो इस चला जाता है लेकिन आसा नहीं है दो तीन दिन से बारिश भी धड़ा धड़ हो रही है तो यह रही मेरे आप पापड जो मैंने डाले थे सूख गया यह आभी दूप निकली थी इसलिए मैंने सूख निकली छोड़े हैं तो चलिए देखिए मेरे पापड जो है अगश्य और पड़ों को छोड़ देंगे अंदर और आज का ब्लॉग कैसा लगा प्रेंट में जरूर बताएगा क्योंकि मैं आज का ब्लॉग यहीं पर अपना स्टॉप करना चाहती हूं कि अभी मुझे और भी देर सारा काम करना और आप सब के लिए मुझे नए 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 अगर आपको खाने से लेटल ब्लॉग चाहिए होगा कि मैं कोई रेस्टी बना के भी बताओं तो भी ब्लॉग पका लेके आँगी लेकिन देखिए अभी मेरा जो समोसा मैंने डाला था हमारे यहां पर पापड भी बोलते और समोसा भी बोलते हैं तो यह पापड है आम का मैं चुड़ा रही थी अभी प्लेट मैंसे लेकिन एक तो छूट रहा था लेकिन अभी कच्छा है अभी थोड़ा पका नहीं आए तो चली अभी बारिश आए उससे पहले आम पापडों को रख देते हैं अंदर तो चली तो अभी कापी ज्यादा बारिश आरी है और देख चलीए अभी मेरा सारा काम खत्म हो गया है और आज का व्लोग मैं यहीं पर एंड करती हूं आज का व्लोग अच्छा लग गया है अगर अच्छा लगया है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर और यह इस मोसम के बाद की जो वीडियो आपको जाही होगी वो मैं बाद उसका व